अस्सलाम वालेकुम welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। uk की अहम तरीन अपडेट को लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। तो हमेशा की तरह रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट की जानिब। तारकीन ने बरतानिया को परेशान कर दिया, वज़ीर आज़म को बयान देना ही पड़ गया। आखिर उल्टी हो गई सब ताबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया। रोकने की तमाम तर कोशिशों के बावजूद तारकीन वतन ने बरतानिया को परेशान कर दिया। सिर्फ एक ही दिन में तारकीन की इतनी बड़ी तादाद बरतानिया पहुंचने में कामयाब होगी कि वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन को इस मामले पर बयान देने और पड़ोसी मुल्क से मदद मांगने की ज़रूरत पड़ ही गई। तफसीलात के मुताबिक बरतानिया में वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन की हुकूमत गैर कानूनी तारकीन वतन के मामले पर सख्त मौक़िफ़ की हामिल है और वज़ीर दाखिला प्रीति पटेल इंग्लिश चैनल के ज़रिए बरतानिया आने वाले तारकीन को रोकने के लिए मुसलसल सरगर्म रहती हैं। लेकिन ऐसा महसूस होता है कि ये सब तदबीरें बगैर दस्तावेज़ात के तारकीन को रोकने में कामयाब नहीं हो पा रही। स्काई न्यूज़ के मुताबिक अतवार को सिर्फ एक ही दिन में एक हज़ार तारकीन वतन फ्रांस से इंग्लिश चैनल पार करके बरतानी साहिल पर पहुंचे हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। ये एक दिन में तारकीन की सबसे ज़्यादा आमद है। इससे पहले इक्कीस अगस्त को आठ सौ अट्ठाईस तारकीन वतन बरतानिया पहुंचे थे। इस मामले पर बरतानी पार्लियामेंट में भी बात की गई। एक एमपी के सवाल पर वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि वज़ीर दाखिला प्रीति पटेल फ्रांस से तारकीन का दाखिला रोकने के लिए दिन रात काम कर रही हैं। उन्होंने फ्रांस पर जोर दिया कि वो तारकीन को रोकने के लिए कोशिशें तेज़ करें। इस साल के दौरान अब तक इंग्लिश चैनल के ज़रिए साढ़े बारह हज़ार तारकीन वतन बरतानिया पहुँच चुके हैं, जबकि पिछले पूरे साल में ये तादाद आठ हज़ार चार सौ सतारह थी। एक बार फिर से uk की हुकूमत तारकीन वतन को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुकी है, क्योंकि इंग्लिश चैनल को अबूर करने वाले तारकीन वतन का सिलसिला रुकने का नाम ही नहीं नहीं रह रहा, जिसकी वजह से आखिरकार वज़ीर आज़म को भी बयान देना पड़ गया है। ये थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।